नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड धर्मा सनमार्ग नारियल को संस्क्रीट में स्रीफल कहते हैं और स्री का मतलब होता है लक्षमी किसी भी धार्मिक और सुबकारियों में नारियल का होना आवस्यक माना जाता है क्योंकि हिंदो मानेताओं के अनुसार पुजा पाठ में नारियल रखने से सभी कार सिद्ध होते हैं मालक्षमी की किर्पाबरस्ती है और सदाही घर में धन धान भरा रहता है माना जाता है घर में हमेशा जल से भरा हुआ नारियल यानि पानी वाला नारियल रखना चाहिए इससे घर में धन की मुश्किलें नहीं आती और वास्तू दोस्वी दूर होता है नारियल बली के रूप में प्रियोग होता है क्या आपको पता है देखिए नारियल का आकार बिल्कुल मानव खोपली के तरह होता है और इसलिए नारियल फोड़ने का बिधान है और ऐसा फोड़ा जाता है पुजापाथ में के एक बार में ही फुटे यानि एक तरह सी ये बल भी भी बला तल जाए नारीयल सक्क्त आवरन से धका होता है जिससे यह अंदर से निर्मल और पवित्र होता है और माना जाता है किनारियल के सफेद और जल वाले वास्तू को रखने से वास्तू दोस्तूर होता है इसलिए नारियल को रखा जाता है क्योंकि नारियल के सिखा में सकात्मक उड़जा का भंडार होता है और किसी भी सुबकारे में कलस के ऊपर नारियल रखना आवस्यक माना गया है अगर नारियल के ऊपर चंदन के सरोली मिला चोटा सा लेकिन अगर ब्र बीज मील जाए इसका मतलब क्या होता है आप किसी पूजापाnd में नारीयल चड़ाते हैं और ऐसा आपके साथ हो एक्रमें स्वर्चना कर आप हर लाते हैं तक पेड मतलब क्या है और इस नारीयल को क्या करें देखिए अगर आपके सब्सक्राइब अगर नहीं है तो पास मंदिन में रखाएं कभी किया होता है जब आप आपके घर में पूजा पाथ में नारियल यूज करते हैं और पहोड़ते तो अंदर से देखते हैं नारियल तोड़ने के बाद एक छोटा सा गोल नरवी स्पंजी सा आपको फल दिख जाता है तो आप दुबिधा में होते हैं क्या करें ये नारियल का जो फूल है तब बनता है जब नारियल जाड़ी से गिरता है और महिनों के बाद उसके अंदर पा पूजा कर रहे हैं आपने पूजा में चढ़ाया है तो इसका मतलब है आपकी पूजा स्वीकार हो चुकी है आपने जो भगवान से मन्नत मांगी है वो पूरी होने वाली है और अगर सिंपल तरीके से नारियल अच्छा ही निकले तो परसाद के रूप में सबको बांट कर पिलार भी दालेंगे धन्यवाद